समुदरी कच्चुआ एक ऐसा जीवे जिसके बच्चों का जीवन बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों भरा होता है। बच्चों के पैदा होने के बाद ये लगबग 80% बच्चे मर जाते हैं पर कैसे आये जानते हैं। दरासल जब एक मादा कच्चुआ अंडे देने वाली होती है तो वो समुदर के किनारे आकर रेद में गड़ा करके उसमें अपने अंडे देती है। आपको बता दे एक समुदरी मादा कच्चुआ एक बार में करीब 80-90 अंडे देती है। अंडे देने के बाद मादा कच्छु अपने अंडों की सुरच्छा के लिए उन्हें रेच से ड़कर वापस समुद्र में चली जाती है और दोबारा कभी भी अपने अंडों को देखने के लिए वापस नहीं आती है फिर 50-60 दिनों के बाद अंडों से बच्छे निकल आते हैं और इसके बाद सुरू होती है बच्छों की असली मुस्किले हैं क्यूंकि रेच से दबे होने के कारण 50% बच्छे बाहर नहीं आ पाते हैं और वहीं रेच में दब कर मर जाते हैं इनमें से केवल 50% बच्चे ही जिन्दा बच पाते हैं और ये जिन्दा बच्चे हुए बच्चे जब समुद्र की तरफ बढ़ने लगते हैं तो आस्मान के खतरनाक सिकारी इगल और गिद इनकी दीमी चाल का फाइदा उठा कर ज्यादा तर कचुए के बच्चो को माल डालत आकिर में केवल 20% बच्चे ही ऐसे होते हैं जो समुद्र तक पहुच कर अपनी जान बचा पाते हैं वैसे क्या आपने कभी कच्चुए के बच्चो को देखा है कमेंड करके जरूर बताना